European Union Free Trade Association, ये चार देशों का एक association है जो एक दूसरे के साथ इकोनॉमिकली इंटीग्रेट होते हैं इसके द्वारा। भारत भी इनके साथ में TEPA, trade and economic partnership agreement को साइन करने की कोशिश कर रहा है। ये सारे ही जो भी आप नाम देखते हो, ये अलग-अलग तरीके के free trade agreement होते हैं जिसमें जो कमोडिटीज होती हैं एक देश की उसे इजी एक्सेस मिलती है दूसरे देश में। तो अगर हम इस अग्रीमेंट को साइन करते हैं तो इन चारों देशों में हमारे जो कमोडिटीज वो आसानी से एक्सेस कर पाएंगी उनके मार्केट को और हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ प्रॉस्पर कर पाएगा। जैसे आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि क्या ये चारों देश european union कस्टम यूनियन के पार्ट है? जवाब है नहीं। क्या ये शेंजेन एरिया के पार्ट है चारों देश? जवाब है हाँ। शेंजेन एरिया ऐसा एरिया होता है european कंट्रीज के बीच में जहां पे पासपोर्ट की जरूरत नहीं होती ट्रेवल करने के लिए। क्या ये चारों देश european union के सिंगल मार्केट में पार्टिसिपेट करते हैं, trade करते हैं? जवाब है हाँ। इस संस्था का गठन किया गया था 1960 में थ्रू स्टॉकहोम कन्वेंशन। मजे की बात है कि जो फाउंडिंग मेंबर्स थे मेजोरिटी, वो आज इसका पार्टी नहीं है। अब आपके लिए क्वेश्चन ये है कि वो चार देश कौन से हैं?